Hello everyone, welcome to Star IQ. आज है 5 मई और 5 मई 2021 के नेशनल और इंटरनेशनल करंट अफेयर इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं। यही अभिलाषा है, यही उम्मीद है कि आप लोग अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखे हुए हैं। प्लीज़ अपने घरों पे रहिएगा, बिल्कुल भी बाहर मत निकलिएगा और इस कोरोना को बिल्कुल हल्के में मत लीजिएगा। अफवाहों से थोड़ा बच के रहिएगा और कोविड वैक्सीन भी लगाने का प्रयास कीजिएगा और टाइम टू टाइम जो है वो थोड़ा काढ़ा वगैरह जैसे है या गिलोय बेल का रस है, इन्हें पीते रहिएगा। क्योंकि प्यारे बच्चों, ऐसा मेरा मानना है कि स्वास्थ्य जो है ना, इससे ऊपर ज़िंदगी में, दुनिया में कुछ भी नहीं है। प्लीज़ इस बात को सीरियस लीजिएगा, मजाक मत मानिएगा और अपना ख्याल अवश्य रखिएगा। चलिए जानते हैं हम लोग आज के current affairs को। और प्यारे बच्चों, अगर आप मुझसे कंप्यूटर का कोर्स पढ़ना चाहते हैं तो आप जो है वो अपनी एक एप्लीकेशन है जिसका नाम है पेंसिल, और Pensil एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिएगा। Pensil एप्लीकेशन पे आपको मेरे द्वारा हरियाणा जीके का भी कोर्स मिल जाएगा और के साथ में कंप्यूटर का कोर्स जो कि बहुत जल्द स्टार्ट होने वाला है, अभी स्टार्ट नहीं हुआ है, लेकिन आप इस एप्लीकेशन पे जब स्टार्ट होगा तो आपको मिल जाएगा। आप मेरी प्रोफाइल वहाँ पे सुनील बिश्नोई करके सर्च कर सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे और आज का पहला क्वेश्चन क्या होगा हमारा कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने मिट्टी के खिलौनों को जीआई टैग देने की घोषणा की है। अब पहला तो आपके मन में सवाल ये आया है कि गुरुजी ये जीआई टैग क्या होता है। जीआई टैग का मतलब होता है ज्योग्राफिकल इंडिकेशन, किसी स्थान की किसी खास वस्तु को यूं कहिएगा भौगोलिक पहचान देने के लिए ही ये टैग दिया जाता है। इस टैग की शुरुआत भारत में सबसे पहले जो है साल 2004 से हुई थी और दार्जिलिंग की जो ब्लैक टी है ना, उसे सबसे पहले ये आपका क्या मिला था, ये मिला था जीआई टैग मिला था। हालांकि दार्जिलिंग की टी जो है ना, दार्जिलिंग के अंदर तीन प्रकार की चाय होती है, एक ब्लैक टी होती है, एक वहां पे ही व्हाइट टी होती है और एक वहीं पे जो है ना वो ग्रीन टी होती है। ये तीन किस्मों की चाय है मेनली वहां पे, लेकिन सबसे पहले जो है ब्लैक टी को मिला था। हालांकि ग्रीन और व्हाइट टी को भी जीआई टैग मिला हुआ है, लेकिन वो कब मिला था, वो साल 2019 के अंदर मिला था और ये जो है ना ये 2004 में। ऐसा नहीं है कि एक बार जीआई टैग जिसको मिल गया तो वो लाइफ टाइम के लिए रहेगा ही, उसे हर 10 साल बाद रिन्यू करवाना पड़ता है। भारत में जीआई टैग सेंटर जो है वो चेन्नई के अंदर है, तमिलनाडु की राजधानी के अंदर ही है। और अभी रिसेंटली इसी क्वेश्चन का आंसर भी तमिलनाडु ही है। तमिलनाडु के आ, सरकार जो है ना वहाँ पे मिट्टी के खिलौनों को जीआई टैग देने की घोषणा की है, ठीक है। जियोग्राफिकल इंडिकेशन जो है ना किसी भी प्रांत की विशिष्टता के लिए, और ये तमिलनाडु के मिट्टी के खिलौने जो है ना इन्हें विशिष्टता देने के लिए ही अभी हाल ही में भौगोलिक संकेत पे मोहर लगी है, ठीक है। तो इस पॉइंट को आप याद रखिएगा। और अगली बात अगर मैं चलूं बताने आपको तो तमिलनाडु के बारे में बता देता हूं। तमिलनाडु की कैपिटल चेन्नई है, यहाँ की पॉपुलेशन 6.7 करोड़ है। और यहाँ के गवर्नर का नाम बनवारी लाल पुरोहित है। और तमिलनाडु के मुख्यमंत्री का नाम क्या है? तमिलनाडु के मुख्यमंत्री इड्डापड्डी के पलानीस्वामी है। ये पॉइंट भी आप लोग याद रखिएगा, अभी तक तो वही है, इस बात को भी आप याद रखना। आगे बढ़े उससे पहले एक बात और याद रखना, तमिलनाडु के अंदर एक एन्नोर बंदरगाह है, ठीक है ना, एन्नोर पोर्ट है। और एन्नोर पोर्ट भारत का सबसे पहला ऐसा पोर्ट है जो कि कंप्यूटराइज्ड बंदरगाह है, ठीक है ना, हंड्रेड परसेंट कंप्यूटराइज्ड है, भारत का पहला। ये पॉइंट भी याद रखिएगा। दूसरा पॉइंट है, यहाँ पे ही एक ऐसा पोर्ट है जिसका नाम है तूतीकोरन, और ये तूतीकोरन बंदरगाह जो है ना, ये भारत का सबसे दक्षिणी बंदरगाह है। ये एग्जाम ने एसएससी ने कई बार पूछा है कि इंडियाज मोस्ट साउदर्न पोर्ट, तो आपका जवाब रहेगा तूतीकोरन। जम्मू कश्मीर के किस पूर्व राज्यपाल का हाल ही में निधन हो गया? तो जम्मू कश्मीर के पूर्व राज्यपाल जिनका नाम है जगमोहन, जो आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं यही है जगमोहन, जिन्होंने अभी रिसेंटली जो है ना 3 मई 2021 को अपने जीवन की अंतिम सांस ली भाई। चौरानवे वर्ष की उम्र में जो है इनका निधन हुआ है और दिल्ली के अंदर जो है इनका निधन हुआ है अभी रिसेंटली। जम्मू और कश्मीर का गवर्नर बनने के अलावा भाजपा की सरकार में केंद्रीय मंत्री भी रह चुके थे और जम्मू कश्मीर के गवर्नर का पद इन्होंने एक बार नहीं बल्कि दो बार संभाला था। हालांकि अभी वर्तमान में जम्मू कश्मीर जो है ना वो एक राज्य नहीं है, वो एक केंद्र शासित प्रदेश है। कब से सर? वो है 31 अक्टूबर 2019 से। भारत में 31 अक्टूबर 2019 को दो केंद्र शासित प्रदेश बने थे, एक बना था जम्मू और कश्मीर और एक बना था लद्दाख बना था। और उस टाइम पे भारत में टोटल 7 केंद्र शासित प्रदेश हुआ करते थे, प्लस में 2 जुड़ गए तो टोटल 9 हो गए। लेकिन दिसंबर 2019 तक आते आते दमन द्वीप और दादरा नगर हवेली इन दोनों को मर्ज कर दिया गया और तो मतलब माइनस वन कर दीजिएगा और एट प्रेजेंट में टोटल कितने हो गए आपके? 8 केंद्र शासित प्रदेश है अभी इंडिया में। जम्मू कश्मीर का केसर जो है ना वो बड़ा प्रसिद्ध है। जम्मू कश्मीर के केसर को साल 2020 में जीआई टैग मिल गया, लाछा गुच्छी ऐसी वेराइटी है। और जम्मू कश्मीर में भारत में सर्वाधिक केसर भी होता है, दुनिया में ईरान में होता है, ये ये पॉइंट भी आप लोग याद रख के चलिएगा। जम्मू कश्मीर के हाल फिलहाल के राज्यपाल का नाम भी याद रख सकते हो आप लोग, ठीक है। और जम्मू कश्मीर के देखो पहले जब इस केंद्र शासित प्रदेश के सबसे पहले जो राज्यपाल बने थे उनका नाम गिरीश चंद्र मुर्मू था, जो कि हाल ही में भारत में कैग अधिकारी हैं, ठीक है। लेकिन उनके बाद में जो है वो राज्यपाल को बदल दिया गया और वर्तमान में कौन है? वर्तमान में मनोज सिन्हा। ये पॉइंट आपको याद रखने हैं। और जम्मू कश्मीर में एक होंगल नाम की हिरण की प्रजाति भी पाई जाती है। जम्मू कश्मीर में दाचीगम नेशनल पार्क है, वहीं पे ये प्रजाति है। इसकी जम्मू कश्मीर की राजधानी श्रीनगर है और जो जम्मू कश्मीर की राजधानी श्रीनगर और जम्मू दोनों ही हैं, याद रखिएगा। श्रीनगर झेलम नदी के किनारे पड़ता है। वुल्लर झील जो कि भारत में सबसे मीठे पानी की झील है, वो भी जम्मू कश्मीर के अंदर ही है।
हाल ही में किसने पुर्तगाली ग्रैंड प्रिक्स जीतकर अपने करियर की सत्तानवेवीं जीत दर्ज की है? मतलब इन्होंने अब से पहले जो है 96 टाइम जो है इन्होंने जीत हासिल कर ली थी, ये सत्तानवेवीं जीत थी इनकी और इनका नाम है लुइस हैमिल्टन। सी ऑप्शन सही है, शायद आप लोगों ने इनको बहुत बार देखा होगा। पुर्तगाली ग्रैंड प्रिक्स जीतकर अपने करियर की 97वीं जीत दर्ज कर ली इन्होंने। Lewis Hamilton formula one racing के ब्रिटिश ड्राइवर हैं ये, और जो कि वर्तमान में मैकलेरन मर्सिडीज टीम के लिए रेसिंग करते हैं, जो कि फार्मूला वन के आज तक के सबसे युवा विश्व चैंपियन जो है ना वो रहे हैं, लुइस हैमिल्टन रहे हैं। इस पॉइंट को भी आप याद रख के चलिएगा। अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहने वाला है जी? अगला क्वेश्चन है कि किस देश ने हाल ही में भारत को पी एट आई पेट्रोल विमान के बिक्री को मंजूरी दी है? पी एट आई पेट्रोल विमान को मंजूरी दी है अभी हाल ही में अमेरिका ने, यानी कि बी ऑप्शन जो है इसका हमारा वो बिल्कुल ठीक रहने वाला है। जो आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं यही है पी एट आई विमान है ये, ठीक है ना, और जिनको अभी हाल ही में मंजूरी दी गई है। पी एट आई लंबी दूरी की यूं कहिएगा मार करने के लिए जाने जाते हैं और इसका निर्माण बोइंग ने किया है, भारतीय नौसेना के लिए किया है, ठीक है। पी एट ए पोसिडन का एक वेरिएंट है एक टाइप का, और पोसाइडन जो है ना ये बेसिकली नेवी के लिए यूज किया जाता है, और पी एट आई जो है वो समुद्री गश्त हुई या पनडुब्बी रोधी युद्ध हुआ या कोई मिशन हुआ या कोई निगरानी रखने की बात हुई तो वहां पे जो है इसका काम आता है। अमेरिका की अगर आप मैप में देखने की कोशिश करते हैं तो अमेरिका की कैपिटल क्या है? वॉशिंगटन डीसी है। राष्ट्रपति का नाम क्या है यहाँ पे? राष्ट्रपति जो बाइडन है, ये याद रखिएगा आप लोग। अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहने वाला है कि विश्व हास्य दिवस, वर्ल्ड लाफ्टर डे जो है ये कब मनाते हैं? तो विश्व हास्य दिवस हर साल मनाया जाता है प्यारे बच्चों आपका, कब ये मनाया जाता है? हर साल मई के पहले रविवार को, यानी कि ए ऑप्शन जो है इसका हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। ये हंसी और इसके कई उपचार लाभ के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए 2021 में यह दिन 2021 में यह दिन 2 मई 2021 को जो है वो मनाया गया है। विश्व हास्य दिवस पहली बार 10 मई 1998 को जो है वो मुंबई में सेलिब्रेट किया गया था। दुनिया भर में हास्य लोक आंदोलन के संस्थापक डॉक्टर मदन कटारिया ने जो है, मदन कटारिया की पहल पे जो है ये हर साल मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहने वाला है कि किस राज्य सरकार ने 20 करोड़ रुपए के परि, परिव्यय और प्राकृतिक जल संसाधनों का कायाकल्प करने के लिए पर्वत धारा योजना स्कीम की शुरुआत की है? तो पर्वत धारा योजना की स्कीम की शुरुआत की है हिमाचल प्रदेश ने। सी ऑप्शन जो है इसका हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। हिमाचल प्रदेश की राज्य सरकार ने जो है ना वो एपीफर्स यानी कि भूमिगत परत और जिसमें पानी होता है को पुनर्जीवित करने के लिए, मतलब दोबारा उसे जो है उसमें जान लाने के लिए जो है ना वो राज्य में पानी के प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण के लिए पर्वत धारा योजना की है। मतलब जितने भी नदियां वगैरह है उनके पानी को भी अब जो कंट्रोल किया जाएगा। इस योजना को चलाने के लिए 20 करोड़ रुपए की लागत आई गई है, आएगी मतलब टोटल। और बात यहाँ पे हिमाचल प्रदेश की भी की है आपने। हिमाचल प्रदेश को मैप में देखिएगा, यहाँ की कैपिटल क्या है, एक तो शिमला है, एक धर्मशाला है, ठीक है ना। और यहाँ के राज्यपाल का नाम बंडारू दत्तात्रेय है और यहाँ के जो पॉपुलेशन है वो 68.6 लाख है और मुख्यमंत्री का जो नाम है वो है जयराम ठाकुर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से बैंकों को उनकी टैगलाइन से मिलाइएगा। जो बच्चा बैंकिंग की तैयारी कर रहा है, बैंकिंग अवेयरनेस एक सब्जेक्ट होता है, उसके अंदर ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। और इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या है, बैंकों की टैगलाइन को मैच करना है। देखिएगा जो फेडरल बैंक है, फेडरल बैंक है, इसकी जो है ना मिलान किससे हो सकता है, इसकी टैगलाइन है वी अंडरस्टैंड योर वर्ड. अगर मैं कहता हूं कोटक महिंद्रा बैंक है, ठीक है ना, कोटक महिंद्रा बैंक की जो टैगलाइन है वो है लेट्स मेक मनी सिंपल, ठीक है। कई बार बैंकों के आगे इन दोनों को लिखा भी देखा होगा आप लोगों ने। इंडियन ओवरसीज बैंक, ठीक है ना, इंडियन ओवरसीज बैंक जो है ना वो आ, क्या है बेसिकली, इसका टैगलाइन है आपका good people to growth with, good people to growth with. और H D F C bank जो है ना, H D F C bank, इसका टैग जो है ना यहाँ पे कमेंट में जो है ना वो ठीक ढंग से या ऑप्शन में ठीक ढंग से दिया नहीं गया, ठीक है ना। इसका आप लोग कह सकते हो, इसका है we understand your word, we understand your word, ठीक है। चलो ये डी ऑप्शन रहा आपका, तो लगभग आप लोगों ने मिला दिया है। अब बच किसका गया, बच गया फेडरल बैंक का। फेडरल बैंक है आपका परफेक्ट बैंकिंग पार्टनर, आपका परफेक्ट बैंकिंग पार्टनर, इस बात को याद रखिएगा। तो फिर बता रहा हूँ, फेडरल बैंक है आपका perfect banking partner, Kotak Mahindra bank का है let's make money simple, Indian Overseas bank का है good people to growth with, HDFC का है वी अंडरस्टैंड our word. आगे बढ़ते हैं तो 2021 में ब्लैंक्स को Order of the Rising Sun award Japan के तीसरे राष्ट्रीय सर्वोच्च पुरस्कार गोल्ड एंड सिल्वर रेंज श्रेणी के तहत जो है ना वो किसे मिला है, मतलब कौन से भारतीय हैं जिनको ये मिला है अवार्ड, ठीक है। तो इनका नाम है श्यामला गणेश और नृपेंद्र मिश्रा, ठीक है ना, यानी कि ए और ए ऑप्शन जो है ठीक रहेगा, मतलब ए में ही दो ऑप्शन कह सकते हो आप लोग, ठीक है। जापान टू सेंटर जो है ना Order of the Rising Sun gold and silver rays declaration, Bengaluru की टीचर है जिनका, बेंगलुरु के टीचर का नाम क्या है, बेंगलुरु के टीचर का जो नाम है ना जिन्हें अभी हाल ही में दिया गया है ये अवार्ड, जिनका नाम है श्यामला, ठीक है। और के साथ में जो है ना, के साथ में कौन है, ये नृपेंद्र भी है, ये नृपेंद्र मिश्रा भी है, इस पॉइंट को भी आप लोग याद कर सकते हैं। चलिए जी, अगली बात आप लोगों को समझनी है कि इनको जो है ना ये जीआई मतलब इनको ये सम्मान क्यों दिया गया है। ये सम्मान इनको इसलिए दिया गया है क्योंकि इन्होंने सजावट, जापान का तीसरा सर्वोच्च सम्मान Order of Rising the Sun है और सजावट के लिए, ठीक है ना, भारत के प्रधानमंत्री सचिव नृपेंद्र मिश्रा ने Order of Rising Sun and gold and silver जीता है और इंदिरा मिश्रा ने Order of Rising Sun gold एवं केवल जो है ना सिल्वर के लिए गोल्ड और आप लोगों की सिल्वर रेंज का पुरस्कार जो है मिला है। जापान की राजधानी टोक्यो है, करेंसी येन है, योशिहिदे सुगा जो है प्रधानमंत्री है। तो इसी के साथ मैं इस लेक्चर को एंड कर रहा हूं। हंसते मुस्कुराते रहना, कल फिर हाजिर होऊंगा लेटेस्ट अपडेट के साथ में और जल्दी वीडियो को डालूंगा। माफ करिएगा आज वीडियो को थोड़ा सा लेट कर पाया। चलिएगा स्टार्ट iq को अगर सब्सक्राइब सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिएगा इस चैनल को आप लोग। Thank you so much.